Hi friends, welcome on our YouTube channel CAREER TUTOR। आज हम जो डिस्कस करेंगे Elaine Showalter। Elaine Showalter जो है ये एक बहुत बड़ी लिटरेरी क्रिटिक रही है अमेरिका के अंदर, और इन्होंने एक ऐसे लिखा है feminist criticism in wilderness. Feminist criticism in wilderness जो 1981 के अंदर पब्लिश होता है। और बच्चों ये जो ऐसे है ये बहुत फेमस हुआ और आज भी इस ऐसे को पढ़ा जाता है। काफ़ी कुछ इसमें सीखने को मिलेगा, तो आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। ऐसी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मुश्किल है, मैं पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि अमेरिकन राइटर ने लिखा है और आपको पता है जो भी राइटर लिखता है वो थोड़ी सी उसकी लैंग्वेज जो है और जो वर्ड्स जो हैं वो थोड़ी सी डिफिकल्ट होते हैं, कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। मगर आप फिक्र ना करें, हम हैं आपके साथ। दिस एसे, ये जो एसे है वो रिटन बाय Elaine Showalter। और जो Elaine Showalter है बच्चों ये 1941 के अंदर पैदा होते हैं और फिलहाल अभी अलाइव हैं, जिंदा हैं, और ये 83 ईयर के हो चुके हैं। She is an American literary critic. ये कौन है? अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिक हैं, फेमिनिस्ट हैं, and wrote on cultural and social issues. और इन्होंने किस चीज़ के ऊपर लिखा है? कल्चरल एंड सोशल इश्यूज के ऊपर लिखा है। मेनली हमारे जो शोवाल्टर हैं बेसिकली नोन फॉर गाइनो क्रिटिसिज्म, ये इसके लिए बच्चों जाने जाते हैं गाइनो क्रिटिसिज्म के अंदर। ये जो टर्म है ये इन्होंने ईजाद की है, और ये जो टर्म है gyno criticism is used to describe, इस टर्म को किस लिए यूज किया जाता है? To describe literary criticism based on female experiences and perspective. Important point, gyno criticism is used to describe literary criticism based on female perspective and experiences. I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखिए, ये जो ऐसे है, इस ऐसे के अंदर जो शोवाल्टर है वो एक्सेप्ट करती है that women's writing is a slippery and demanding task. In this essay Showalter accepts that women's writing is a slippery and demanding task. जो वीमेन की राइटिंग है वो स्लिपरी है और डिमांडिंग टास्क है, यानी कि इसको लिखा जाना चाहिए किसके द्वारा? वुमेन के द्वारा। शी सेज that, वो क्या कहती हैं? Gynocritics may never succeed in understanding the special differences of women's writing. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गाइनोक्रिटिक्स जो हैं may never succeed in understanding the special differences The special differences of women's writing और रियलाइज ए यूनिक और realise a distinct female literary tradition. In this essay, Showalter accepts that women's writing is a slippery and demanding task है। She, she says that gynocritics may never succeed. जो गाइनोक्रिटिक हैं वो never succeed in understanding, वो समझने में सफल नहीं हुए। The special difference of women's writing, यानी कि जो मैन की राइटिंग है और जो वुमेन की राइटिंग है उसमें क्या है, स्पेशल डिफरेंसेस होगा। क्यों? क्योंकि Class, Race और Nationality, Class, Race और जो Nationality है उसका प्रभाव उसकी राइटिंग में डेफिनेटली मिलेगा। आपको पता होगा कि जो वुमेन के अंदर पैट्रियार्कल डोमिनेशन ज़्यादा रहता है, यानी कि ये 1980 की बात है, इन्होंने लिखा है, तो आज भी हमारे समाज के अंदर मैन डोमिनेटेड सोसाइटी है, मैन डोमिनेटेड सोसाइटी है, तो जो मेल का जो प्रभाव है वो वुमेन के ऊपर हमेशा से रहा है। तो वो यही बता रही है कि मेल और फीमेल की राइटिंग में बहुत बड़ा फर्क हो गया, क्योंकि मेल के पास फ्रीडम है, राइट्स है, और वो डोमिनेट, डोमिनेट करता है सोसाइटी के अंदर, उसके अंदर अपना एक रूम है, अपना एक पैसा है, अपनी एक लिबर्टी है, लेकिन वुमेन के पास ऐसा नहीं है। तो उसकी जो ओप्रेस्ड सोसाइटी माना गया है, उसको ओप्रेस्ड सोसाइटी, ओप्रेस्ड राइटिंग माना गया है वीमेन की राइटिंग को, ऐसा भी मानते हैं। तो इसके अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस है। मगर ये जो शोवाल्टर है ये कहते हैं कि ये जो गाइनोक्रिटिक्स भी समझ नहीं पाए कि क्या डिफरेंस है। शी आस्क द क्वेश्चन, और ये एक क्वेश्चन पूछती है, क्या, what is the difference in women's writing. Showalter खुद को एक क्वेश्चन पूछती है कि what is the difference in women's, women's writing, कि वीमेन की राइटिंग में क्या डिफरेंस है। अब ये खुद ही बताती है कि four current models of difference, कि वीमेन की राइटिंग मैन से डिफरेंट होने के चार वजह हैं। जो लड़की है या जो मेल है, जो मेल की राइटिंग और फीमेल की राइटिंग में डेफिनेटली फर्क मिलेगा, डिफरेंस मिलेगा, मगर उस डिफरेंस होने का रीजन है, फर्स्ट रीजन है बॉडी। ये जो बॉडी है मेल और फीमेल की, एक तो ये प्रभाव डालती है वीमेन की राइटिंग के अंदर, सेकंड है साइकोलॉजी, थर्ड है लैंग्वेज और फोर्थ है कल्चर। तो ये चार पॉइंट बच्चों याद रखने हैं। She describes four current models of difference. ये चार चीजें वीमेन की राइटिंग को क्या करते हैं, प्रभाव डालते हैं, बॉडी, साइकोलॉजी, लैंग्वेज और कल्चर। आई होप यहाँ तक आपको समझ आया होगा। तो नेक्स्ट देखिए क्या कहते हैं, शी आर्ग्यूज दैट, यानी कि शोवाल्टर जो है वो आर्ग्यू करती है there are two kind of feminist theories.
Showalter argues that there are two kind of feminist theories. The first concern, जो फर्स्ट थ्योरी है ये क्या कहती है, itself with the women as a reader. जो फर्स्ट थ्योरी है इसमें क्या है, the women as a reader may be called feminist critic. Women as a reader इसको क्या कहेंगे, feminist critic. The second concern itself with the women as a writer may be called gynocritics. The second concern itself with the women as a writer may be called gynocritics. जो रीडर है उनको क्या कहेंगे, feminist critic, और जो राइटर है उनको क्या कहेंगे, गाइनोक्रिटिक। सो ये जो गाइनोक्रिटिक है ये deals with as a producer of the textual meaning. ये जो गाइनोक्रिटिक्स हैं इनको किसके इक्वल माना है, producer of the textual meaning, यानी कि ये ओरिजिनल मीनिंग निकाल सकते हैं टेक्स्ट का। ये जो गाइनोक्रिटिक हैं यही सिर्फ क्या निकाल सकते हैं, original meaning of the text. It also examine, और ये जो गाइनोक्रिटिक है also examine the female struggle for identity, the female struggle for identity and the social construct of gender. जो गाइनोक्रिटिक है यही एक्चुअल मीनिंग निकाल सकता है, क्योंकि ये सेंट्रल रोल प्ले करेगा किसके अंदर, literary criticism के अंदर। The female struggle for identity, कि फी-, फीमेल जो है वो स्ट्रगल करती है अपनी पहचान के लिए, and the social construct of gender, और जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है उसके अंदर उसका सोशल कंस्ट्रक्ट क्या है। जैसे मैंने बताया कि Class, कि वो किस Class से बिलोंग करती है, मिडिल Class से बिलोंग करती है, अपर Class से बिलोंग करती है, लोअर Class से बिलोंग करती है, उसका सोशल स्टेटस क्या है, उसकी Nationality क्या है, उसका Race क्या है, तो सारी चीज़ें मैटर करती हैं। According to Showalter, according to Showalter, gynocritics is not only the study of female as gender. जो गाइनोक्रिटिक है is not only the study of female gender but also consciousness of the female. यानी कि जो गाइनोक्रिटिक होते हैं वो सिर्फ स्टडी फीमेल के gender को ही स्टडी नहीं करते, वो उसकी कॉन्शियसनेस ऑफ द फीमेल यानी कि उसकी साइकोलॉजी को भी चेंज करेंगे, उसके कल्चर को भी चेक करेंगे, उसकी बॉडी, सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे है और आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। मैं मानता हूँ थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट वर्ड टू वर्ड आप समझने की कोशिश कीजिए। तो feminist criticism क्या कहता है, feminist criticism क्या कहता है, मैंने चार पांच पॉइंट लिखे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, आपको ये एग्जाम में हर, हर हाल में लिखने हैं। आपको समझना है इन पॉइंट को और अपने हिसाब से इसको लिखना है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कह सकते हैं आप।
Very very important. First point है equality of sexes and to end discrimination against women. जो feminist criticism है वो क्या करते हैं, इक्वलिटी ऑफ सेक्सेस, यानी कि मेल और फीमेल को इक्वल, इक्वल दर्जा दिलाने की कोशिश करते हैं, and to end discrimination against women, and to end discrimination against women, यानी कि भेदभाव को खत्म करते हैं मेल और फीमेल के अंदर। मैं आपको बताऊं तो एक रिक नाम से क्रिटिक है, आर आई सी एच, रिक, और ये क्रिटिक क्या बोलता है, द ऑपरेसर्स लैंग्वेज, कि जो वुमेन जो लिखती है वो क्या है, ऑपरेसर्स लैंग्वेज, ऑपरेसर्स लैंग्वेज। देखिए तो ये क्या कहोगे आप इसको, डिस्क्रिमिनेशन है। जो रिक नाम का क्रिटिक है ये कहता है कि ऑपरेसर्स लैंग्वेज, ये जो feminist criticism है इसको क्या कहा, ऑपरेसर्स लैंग्वेज। नेक्स्ट पॉइंट है to uncover the ideology of patriarchal society in the work, to uncover the ideology of patriarchal society in work of art, यानी कि जो पैट्रियार्कल सोसाइटी है इसके अंदर बच्चों एक ही चीज़ आपको याद रखना है कि जो पावर जो है फैमिली की वो मेल के हाथ में होती है, बस। Patriarchal society in work of art, यानी कि जो पावर जो है फैमिली की वो किसके हाथ में होगी, इस मेल के हाथ में होगी, फीमेल के हाथ में नहीं होगी। इसको हम पैट्रियार्कल सोसाइटी कहेंगे। फेमिनिज्म हैज ऑफन, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हर हाल में लिखना है। Feminism has often focuses upon what is absent rather than what is said. Feminism has often focuses, जो फेमिनिज्म है वो किस चीज के ऊपर फोकस करेगा, व्हाट इज एब्सेंट, कि एब्सेंट क्या है, देन व्हाट इज प्रेजेंट, यानी कि जो कहा गया है और जो उस चीज को फोकस करेगा जो नहीं कहा गया है, उस चीज को फोकस करेगा जो नहीं लिखा गया है। किसकी वजह से, उसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। कोई चीज़ के ना लिखने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, कोई चीज़ के ना कहने के बहुत सारे रीजन होते हैं, और ये फोकस कौन करेगा, feminist, feminism. It is also an act of resistance against resistance theory. और ये जो थ्योरी है, feminist criticism है, ये क्या है, an act of resistance theory. क्या है, रेसिस्टेंस है कि जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी के अंदर जो फीमेल जो लिख रही है उसने न जाने कितनी सारी प्रॉब्लम्स फेस करती है, उसके पास टाइम नहीं है, उसके पास उसको सपोर्ट करने वाले नहीं है, पैसा नहीं है, उसके पास खुद का रूम नहीं है, लिबर्टी नहीं है, फ्रीडम नहीं है, फिर भी वो लिखती है। वो क्या है, act of resistance theory. The women writes, जो वुमेन है वो द वुमेन राइटर एक्सपीरियंसेस क्या, her own gender as a painful obstacle. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
The woman writer experiences her own gender as a painful obstacle, कि खुद का जेंडर जो है उसके लिए मुसीबत बना हुआ है। वो समाज में बहुत कुछ करना चाहती है मगर उसके पास आज़ादी नहीं है। तो ये पॉइंट थे feminist criticism के, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, आप इसको याद रखना है। अब हम जो डिस्कस करेंगे कि नाइनटीन एटीज़ के अंदर जो wilderness थी, जो feminist literary critic थे वो कैसे विल्डर कर रहे थे, वो कैसे वंडर कर रहे थे, कैसे घूम रहे थे, यानी कि उनकी कोई वैल्यू नहीं थी। इन द नाइनटीन एटीज़, उन्नीस सौ अस्सी के अंदर feminist literary critics, जो feminist literary critic थे, were wandering in the wilderness, वो घूम रहे थे in the wilderness. All criticism in wilderness, यानी कि जो क्रिटिक थे वो भी wilderness के अंदर थे, and all the criticism in wilderness. In the American literary tradition, in the American literary tradition the wilderness has been an only masculine domain. The wilderness has been an only masculine domain, यानी कि नाइनटीन एटीज़ के अंदर अमेरिका के अंदर जो लिटरेरी critic थे, मेनली प्रभाव जो था वो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी का था, यानी कि जो मेल critic थे उनका प्रभाव ज़्यादा था, उनके रूल्स थे, उनके रेगुलेशंस थे, उन्होंने जो डिसाइड किया उसके अकॉर्डिंग हर एक राइटर को फॉलो करने पड़ते थे। तो यहाँ पर जो शोवाल्टर है वो एक बहुत बड़ी लिटरेरी critic निकल के आती हैं और इन्होंने काफ़ी कुछ करते हैं कि शोवाल्टर थॉट, फिर शोवाल्टर क्या थॉट करती हैं, सोचती हैं कि we must our home. Showalter thought we must our home, यानी कि हमारी खुद की एक आइडेंटिटी होनी चाहिए, हमारी खुद के रूल होने चाहिए, हम मेल डोमिनेटेड सोसाइटी के रूल्स को क्यों फॉलो करें। यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं कि Showalter thought we too must our, we too must our home. She states here क्या, that feminist criticism should not continue to be wilderness. Feminist criticism should not continue to be in wilderness. They should make their own theoretical views of criticism. कि जो फीमेल जो हैं वो उनका खुद का थ्योरेटिकल व्यू होना चाहिए क्रिटिसिज्म के अंदर। The wilderness theory, जो wilderness theory जो है वो लाइज बिटवीन, wilderness theory कहाँ लाइज करती है, between feminist ideology and the liberal idea of disinterestedness. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The wilderness theory lies between feminist ideology and the liberal idea of disinterestedness. I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ होगा। और Elaine Showalter ये एक एग्जाम्पल देते हैं किसका, वर्जीनिया वुल्फ का। और वर्जीनिया वुल्फ का एक ऐसे है a room of one's own, जो पब्लिश होता है उन्नीस सौ उनतीस के अंदर। A room of one's own written by Virginia Woolf.
In this essay she comments on women's lack of free expression. ये जो एसे है a room of one's own, इस एसे के अंदर वर्जीनिया वुल्फ जो है ये कमेंट करती हैं किसके पर, on women's lack of free expression. Women's lack of free expression यानी कि उनको आज़ादी नहीं है, उनके पास लिबर्टी नहीं है। Her important point is a woman must have money and room of her own if she is to write fiction work. इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर क्या है कि वर्जीनिया वुल्फ क्या कहती हैं कि a woman must have money, must have money and a room of her own if she is to write fiction. Showalter इनको क्या कहती है, शोवाल्टर इनके इस ऐसे के अंदर क्या पाती है, यानी कि ये उन्नीस सौ उनतीस के अंदर लिखा गया और ये जो ऐसे जो लिखती हैं ये लिखती हैं उन्नीस सौ इक्यासी के अंदर। तो इन्होंने इसकी स्टडी किया वर्जीनिया वुल्फ को एंड फाउंड दैट, और क्या पाती हैं, it is a personal reflection, कि ये जो एसे है ये क्या है, personal reflection. She considered this, this is not to be a real contribution to the development of feminist criticism. Showalter जो है वो कंसीडर्ड किया this is not to be a real contribution, ये जो ऐसे है a room of one's own is not a real contribution to the development of feminist criticism. क्यों? शी सेज दैट, और ये क्या कहती हैं कि feminist criticism does not need any personal reflection. Feminist criticism does not need any personal reflection. तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा। जितना भी समझ में आया आप इसको बार-बार देखें, एक बार समझ में नहीं आया तो दो बार देखें। मैंने भी इसको काफ़ी मेहनत की है, पाँच सात दिन में इसको तैयार किया है, ऐसे नहीं कि एक मिनट में तैयार हो गया, नहीं, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। जहाँ तक मुझे समझ में आया मैंने आपको समझा दिया है। आप भी, मैं चाहता हूँ कि आप भी कोशिश करें, फिर भी अगर आपको ना समझ में आए कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर डालें जो भी आपके डाउट हैं। और अगर आपको रियल में हमारी मेहनत पसंद आई तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करना कभी ना भूलें। जय हिंद फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।